कें गई गैज वेलकम बैक टू आवा न्यूजब लूग आई ओप अच्छ होंगे स्वस्थ होंगे मस्थ होंगे और मैं तो बिल्कुल भी फीट नहीं हूँ यहां पर और आज हमारी आंका नजारा देख तोगाई यहां पर और यहां देखो पूरा यहां पर न हमारे गाउं लोगों की चानी थी यहां पर और पूरी तूट रखी है यहां देखो पूरा यह रास्ता हुआ करता था और कभी आमने सोचा भी निदा कि यहां पे ऐसा इतना भारी नुकसान होगा हम लोगों का और इस साइड को पूरे घर भी आदा दूब रखे हैं यहां देखो घर के छट से उपर तक मलमा भर रखा है यहां पे यहां देखो काख चने बट जाना काख चन जाना तो यहां पे देख सकतो यार कितना इतना बुरा लग रहा है यहां पे पूरे तरीके से न हमारे गाउं का जो रास्ता है न पूरे तरीके से खराब हो चुका है और कभी यहां पे धारा हुआ करता था हम धारे में पानी भर के लेके जाते तो यह हैं कि पूरा नीचे आ चुका है पूरा कुराला यहां पेड वगेरा जितने थे न सारे नीचे आ चुके हैं और यहां देखो सारे घर के उपर भी पूरा मलमा आ रखा है तो यहाँ पर देख सकतो है जाए तो पूरे चाची लोगों का तो पूरा मकान दप गया है यहाँ पर भाबी लोगों का पूरा पानी यहाँ से होके जारा है और इतना ज़्यादा नुक्सान हो गया हमारे गाउं में तो अभी हम जा रहे हैं गास के लिए उसी वाली जगा पे क्योंकि हमारे यहां देखें कि अ कर विए रस्ता बंद मृवा नुक्त कर और हमारे घरों के जो आजपा खकी जो आसपास के लोग pocket तो आप यहां पर नजारा देख सकते हैं इतना रूना आरहे 7 पराइगोर्ड रसमे जपाल्का गीने तक चाने रोकचा रोकचा दोने में जाना दी पीली कह चुब गहें नहीं सातुऑ जो घ्लीजने travट डिल smartphone एड dement पेलिट गला हो और लो से अ को यह को पानी हो बतू हो ऑट यह गोना कि यहार वडिय झान्खी छेट को आonta तो यह को जो हो इंड एन सराई है बबरे इतना गाला पानी अब्सो principal कि अए आस गळ्योच प onsता हूार ए मिर अगड़ता बुर्ड़法र्ह परे गाहला यद्ढय कर ए यागड़न कावड़ जाया आस Ihnen जानला यह बब्दया हुआ के लागड़ – कि अव concept तब बार के लाग दिवाई तो अभी न हम जा रहे हैं घास के लिए और इतना भयंकर वाला डर लग रहे हैं हमने कभी क्या बोलते हैं कि सोचा भी नहीं था कि मतलब हमारी गाउं साइब में इतना भारी नुक्सान होगा लोग अपने घरों को छोड़ने के लिए तयार हैं और हम लोग तो रात में अपने घर में नहीं सो रहे थे थे क्योंकि हमारी घर तक कल पूरा पानी घर गया था हमारे आदा चोप तक तो अभी मम्मी और माताजी और मैं जा रहे हैं गात के लिए और अभी उपर का यहां देखो बहुत बुरा लग रहा है यार कि हमारे गाउं में इतना भारी नुकसान हुआ है न सोचके मतलब ऐसा लग रहा है कि पूरे हाथ पाउं कम पर रहे हैं तो अभी उपर चलते हैं और दिखाते हैं उपर कितना तूट रखाया और सबसे बारी नुकसान हो रखाए हमारे भेडों का हाँ पे खेतों को भी हो रखाये जितने भी ठे़ सारे या तूट गए हैं यहां पे जितनी हमने यहां पर लकड़ी वगेरा काटी थी, सारा पूरे मलमे में दब चुका है, कभी भोचा भी निदायार कि ऐसा होगा, और हमारे गाउं के जो तीन चार घर हैं, वो तो पूरे तरीके से मलमे में दब चुके हैं, और एक मकान तो जहां पर गाई भैंस हुआ कर दी तो वाइसा यहां देखो, बाबरे, तो यहां देखो गाईस, पूरा इतना भारी नुकसान हुआ ना, यह सारे खेत हमारे थे यहां पे, और बड़ा दुखा भी से है, यहां देखो, पेड़ इतने ज़्यादा तूट रखें ना, इस साइड को, और यहां पे जाना, कैसे ह यहां देख से खेंस, यहां पेडस भारी पत्थर आ रहे है, यहां देखो, बाबरे, बाबर ब्लब, इतना भारी पत्थर आ रहे हैं, दो चल्चल चल्चलering सुनीबाब, कहां प्रसाद, पहां देखो माबहन तो हमारे जितने भी यहां पर पेड़ वागे रहा थे ना वह अरे एसे यह में फंगड़ पाया आख तो हम लोग ने क्योंकि हम लोगों का न यहीं पर घास हुआ करता है यहीं पर जाद अतर हमारी खेती थी और गाय के लिए हम यहीं से घास अगेरे लेके जाते थे बट क्या करें यार पहली बार हमारे गाउं में इतना भारी नुकसान देखने को मिला है और इस साइड को डर भी लग रहा है बट क्या करना है जाना तो है गाय को क्या खिलाना है और मम्मी भी चल वटीने पड़ता हूं चुर क्या हुआ इस हो क्या कर देब पर तो हमारा इसते चुल आपने अगहां जाने के लिए और करने भी क्या है हमारा तो पूरा एरिया तो यही था घास ओला और इतने रिस्क से जाना पड़ रहा है अब आगे तो आपने देखा ही नहीं कितना भाज भायंकर वाला टूट रखा यहां पर चल आ वहां देखो सामने पूर इतने खतरनाक वाला टूट रखा है ना बाइगोट यह तो गाउं यह ना पूर उंद थो पहीं पूर गॉली जान थो आप दाड़ी आप बिलकुल नहीं अब यहां पर रहना बिलकुल भी सेफ नहीं है यहां देखो हमारी तो जो घरबार है तो सार सेफान उब क्या लगाओ यहां शोब तो सेफ नहीं गेखो डिम पाड़ा बिलकुल सेफ़ तो सांड़ निवें यह अधर जोड़ोनी चाहलेगी, विए जोट़ भी नहीं कोड़ुन्याच, ठीछ है कि प्राइए जोट़ोनी आदके। विर जोट़ जोटोट़ लीचेहा जाद कर दोटोट़ून्याच? लाखर था याक शीव गवेरिन चड़ था याक शीव गवेरिन शोफ गास पाथ गिम्रार थेकारी चीज गवें तो अले याप बातो चेथा बातो ने फूर नहीं न न आव निए भाई आप मुस्किल बाता ले और इतने भयंकर भयंकर पेड़ थे न यहां पे और क्या बोले यार कितना भयंकर मंजर हो रहता है न काटी थे हैं ब्यार डाल माई पूला बांद में इसाग में तो अब इन मैं उस वाली जगा पे आ चुकी हूं जहां पे फ्लड आना स्टार्ट हुआ था और अभी मैं आई हूं ताइजी लोगों की च्छानी में और ये त यहां पे न पूर्ड यहां पे प्रूरर बाड रखा हुआ था मधड़ा पत्थर से इसकी चिनाई की गई थी और यह जो पेळ है यहां पे दिख़ा यहां पे खेती थी और उपर साइड भावी लोगों के खेत वगेरा थे और उनकी गास वगेरा रहता था वहाँ पे और यहां से न मलग खेतों का पत्ता ही नहीं चल रहा है कि यहां पे कभी खेत भी हुआ करते थे और इतना भारी नुकसान हो गया है न यहां पे और अभी भी मौसम इ कि इतना आजीव लग रहा है न सच में आप मलब खुद मैंने अपने जो 24 एर्स हो चुके हैं मुझे यहां पर बट मैंने अपनी लाइफ में मलब पहली बार ऐसा मंजर देखा है अपने सामने मलब लाइफ ऐसा सो देखा है सो ही बोलेंगे हम इस चीज को कि यहां पर पूरा मलब खातर नाप हम उस चीज को न आमेज़िन भी नहीं कर सकते हैं यहांपे कभी इतने अच्छे खेत हुआ करते थे हमारे बट यहां पर बिलगुल भी पता नी चल रहा है कि यहां पे हमारे तो जितनी भी खेती थी सब यहीं थी और सारा नुकसान हो चुका है यहां पे और अभीNow लोग घर में बिलगुल भी सुरक्षित नहीं है क्योंकि कल रात भी भारी बारिस की संभावना थी पर इतनी हुई नहीं है बट आज हो सकती है बट हम लोग अपने घर में नहीं रहे हम लोग नो पर से चाची लोगों की घर की ओर चले गए थे साइड वाले घर में और वहां पे भी जैसे नींद आ रही थी फिर भी वही मंजर दिख रहा था जो हमने कल दिन और ऐसे रिस्की वाले रास्ते पे हम लोग आये हैं तो जाना तो पड़ेगा और इतने भैंकर वाले पेड़ भी यहां पे गिर चुके हैं और बाबरे आप लोग भी अपने घर में सुरक्षित रहे और तो यहां पे ना ममी और मैं आ रखें घास लेने के लिए और इस वाले एरिया बेकारते और यहां करना नुकसान भी हो गया यार बहुत जादा वाला पापाने ना इतनी मैनस से इतने सारे पेड़ लगा रखेते ना इतने अक रोट के बान के बहुत सरे खाड़ी का डाव सोब पाड़ी ना उस जगह पे भी ना बहुत ज़्यादा डर है और यह वाला जो एरिया जाएगा ना सपोर्ज तो यह वाला हमारे घर को लेके जाएगा क्योंकि ना यहां पर पूर्रे मलब यह हो रखार जाना भी कहा है यार हम लोग उन्हें घास के लिए यही था हमारा एरिया और यहीं हम घास वगए रकारते हैं तो आप जाना भी कहा हैं दूसरी जगह हमारे तो खेट वगए रहे ही नहीं तो अभी मैं फटाबर से घास वगेरे कार लेते हैं क्योंकि मोसम भी बहुत जादा खराब हो चुका है और आप लोग भी किरपए करके अपने घर में स्वस्त रहे और मस्त रहे और हमारे जो भिलंगना पटी है भिलंगना पटी में कल इतने जादा बोस्कलन हुए हैं इतनी जादा लै अपने घर में सुरक्षित रहे और घर में भी सुरक्षित कैसे रहना है क्योंकि घर भी ऐसी तूट रहे हैं और गाउं में हमारे दो-तीन घर तो वैसी टूट गए हैं डूब गए हैं और उन की मदद चेहरों को देखके ना इतना वो लग रहा है कि बाबरे अपने घर को चोड़ने का मतलब कैसे दुख होता है अंदर से और मम्मी भी न कल से मतलब ऐसे सेट से हो रहते हैं पापा भी हो नहीं है क्योंकि मतलब लोगों की अपनी मेहनत होती है लोगों ने इतनी मेहनत करके इतने बड़े-बड़े घर बना रखे थे और एक जटगे में मतलब मुखी मा जगती तो उन्होंने पहले ही चेतावनी दे दी थी कि अपने घर में रहो पर सुरक्षित रहो सुरक्षित इस्तान में रहना है पहले ही बता दिया था कि कभी भी यहां पर आबदा आ सकती है उन्हों जो भगवती है उन्होंने 21 तारी की डेट दी थी और 21 तारी यहां से घास होती है क्योंकि यहां का कोई भरोसा नहीं है और मेरे पीछे आप देख पा रहे होंगे यहां पे прик вес देख रहे हैं तो यहां पारक्ता अपर हुआ करता है और हमारे खेट में साथे पीछ programs और मिलते हैं आपको सीधे गर्ट तो दूंग को क्या और लाई यह वाला पथर यहां पे था यह वाला पाफ चानल यह नी आ गया है और इह वाल पेड़ आ उपर धैं वह भी नीचे आ गए हैं उ सजब में नहीं दिखाये दे रही हैं यहां पर पूरी तरीके से ध सूजब कहाई पहले हैं रखाने रहे हैं डिखाने हो प्रहण नेकर सब्सक्वर्द मोरा रातों है और यहां पर पूरी जो धरती है वो ऐसे हिलसी रही है यहां देखो यहां पर रुकना साही नहीं है और इमा फटावटो बाबरे आराम से ओवा यह पर यह बाप फिसलांची आरे बाबा बैंगर यह वाला पैड़ देखो यहां पर खतर नाक तरीके से टूट रखा है यहां पर यह जारी के चाहिए बेठर पिजने आवां हाराम से ओग बबा तो अभी ना गाईज यहां पर देख पा रहे होंगे यहां पर लोग आ रहे नीचे और हमारे गाउं में कल तक तो कोई आय नी था बड़ आज पटवारी जी आ रहे हैं यहां देखो क्या लाइन लग रखी है यहां देखो तो हम लोग तो उनके साथ जा नहीं सकते क यहां पर बहुत जादा डर है हमारे घर के लिए और अभी हम इस वाले एरिया पर जा रखे ते यह जो आपको पेड़ दिखाए दे रहा है इसके पीछे और जो यह पेड़ है यह भी नीचे गिरने के कगार में है तो यहां पर लोग भी आ चुके हैं यहां देखो अभी को देखे रही बताए है के एक हमार जाँ पेड़नी बताए हमारी है यह खिल पड़ु आप बोल पड़ पर फटा बड़ु पाप बोल पाप बोल इसधो कोड़ जो कोड़ का नी बुल का यहां पाल बंढ़ु ऑंदरू आपनमे, बाका बॉरिस्का भी होा गुप और इस है हम बताओ। भीन, लो बार्टा ने वननाी है, इसने मेरा आध ट्रू देया डंड, लो इसनी मेरा हा अंचा बंड, ऌसनी मेरा हा थो तो बिसकी कर आध बच्चीघ इस बच्चीघ के चार दांत अगे दान वे पान लेवा है कि अभय को यह कर लहा है अब लोगनी डाँख जोडा चानी डांत कि एमी मुझे देख अब जदेऊंबल परार आगा जादो बाद पार जादो आप पार जादो अब जेकार ला तो बढ़ो आदिम ये कार बगाद देमा तो अब ही ना हमारे गाउं में जो लेंड शलाइड वाथा यहां पे हमारे गाउं के लोग सारे लगे वे हैं यहां पे साफ करने पे यहां देखो और पानी का जो बहाव है बहुत जादा आ रहा है यहां पे यहां पे धारे का बिल्कुल भी पता नहीं चल पा रहा है कि धारा कहां पे हुआ करता था यहां देखो पापा जी चाचा जी सारे ताओ जी लोग सारे लगे वे हैं गाउं के और ये वाला जो घर है ये तो बड़ी मुस्कल से बचा है इस साइड को और सारे लोग लगे वे हैं यहां पर पीछे से यहां पर बुआ लोगों की चानी थी तो वो भी न पूरे तरीगे से बरबाद हो चुकी है और सारे लोग लगे वे हैं यहां पर देखो और अब भी बारिस होने की संबावना है फिर से और फिर से उपर से दरारे फिर से पड़ रखी हैं तो श्याम तक कुछ भी हो सकता है यहां पर अरे बंदरू अरे बंदरू है मैं और संहीं तो कारी यहां यहां सोधान खेत लाव कांगी संहां je बंसका, है यहां सपड़्ू गार से बंदरू है औक में जह को भी ते स firmsे है। इसम्स को अरे बंदरूय consent नहीं कि आपने है उती कि आया है यूह से जोँने है एक नहीं को सुआपक है आपững आपकोष टो Europe नहीं सुआपक है हई रना है तो तो एक उलो जो एक फीघodel ने ने तो आज का ब्लोग में यहीं पर एंड करती हूं और मिलते हैं कल के नेक्स्ट ब्लोग में यदी कल सुरक्षित रहते हैं क्यूंकि मतलब मन में कल से इतना भै हो रखा इतना डर लग रहा है कभी भी मतलब कुछ भी हो सकता है तो आप लोग भी अपने घर में स्वस्त रहे सु पोर्ट जरूर दिखाना